आपको पता है कोलेजन एक तरीके का प्रोटीन होता है जो हमारे स्किन का मेन बिल्डिंग ब्लॉक होता है, जो हमारी स्किन को सैग होने से और झुर्रियों को पड़ने से बचाता है। बेसिकली हमारी स्किन को प्लम्पी और youthful लुक देता है। अगर आप अपनी स्किन को youthful, glowing और टाइट बनाना चाहते हैं तो कोलेजन इज वेरी इंपॉर्टेंट। इसीलिए आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ ये कोलेजन सीरम शेयर करूंगी। इसके अंदर ऐसी प्रॉपर्टीज हैं जो आपकी स्किन में कोलेजन के प्रोडक्शन को इंक्रीज करती हैं और आपकी स्किन को Clean & Clear बनाने का भी काम करती हैं। देखिए, मार्केट से आप इतना महंगा महंगा प्रोडक्ट जो खरीद के लाते हैं वो उतना अच्छा नहीं होता, क्योंकि उस प्रोडक्ट के साथ साथ उस प्रोडक्ट में मौजूद बहुत सारे केमिकल्स भी आप लेके आते हो और अपने चेहरे पे लगाते भी हो। और आपको पता है जो हमारे छोटे-छोटे रोम छिद्र होते हैं स्किन पे, बॉडी पे, उसके थ्रू होता हुआ जो भी आप क्रीम अपने चेहरे पे लगाते हैं हमारे बॉडी के अंदर चला जाता है। तो जब आप कोई ऐसा क्रीम लगा रहे हैं जिसके अंदर बहुत सारे हार्मफुल केमिकल्स हैं तो वो भी आपकी बॉडी के अंदर जाएगा। और अगर आप बहुत एक्सेसिव इन सारी चीज़ों को यूज़ करते हैं, बहुत सारा मेकअप प्रोडक्ट यूज़ करते हैं, तो उससे ना आपकी हेल्थ बहुत ज़्यादा डैमेज होने वाली है। इसीलिए आजकल देखिए बहुत सारे लोगों को कैंसर की बीमारी हो रही है, जबकि पहले इतनी नहीं थी। आजकल बहुत तेज़ी से इंक्रीज हो रहा है कैंसर, और कहीं ना कहीं उसके पीछे ये सारे रीजंस भी हैं कि हम लोग इतने केमिकल वाली चीज़ों का यूज़ कर रहे हैं। अपने चेहरे पे कोई भी मेकअप वियर नहीं किया है, आप देखिए, देख सकते हैं आप, मैंने कोई भी मेकअप वियर नहीं किया। देखिए, कोई भी मेकअप वियर नहीं किया, लेकिन फिर भी आप मेरी स्किन देख सकते हैं काफ़ी ठीक है। जबकि मैं पहले इतने सारे प्रोडक्ट्स का यूज़ करती थी तो मेरी स्किन पे हमेशा कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स तो रहता ही था। नमस्कार, मेरा नाम है गरिमा और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं इस तरीके की बहुत सारी hair care, skin care और हेल्दी हेल्दी डाइट से रिलेटेड वीडियो शेयर करती हूँ जो आपके बहुत काम की होती हैं। अगर आप नए हैं, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगी कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि इस तरीके की बहुत सारी यूजफुल वीडियो आपको मिलने वाली है। बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आपसे मेरी कोई भी वीडियो मिस ना हो जाए। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज लाइक जरूर करिएगा। अब चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं।
सबसे पहले मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही अच्छा सा फेस मास्क शेयर करूंगी, उसके बाद मैं आप लोगों के साथ कोलेजन सीरम शेयर करूंगी। इस फेस मास्क को बनाना बहुत ही आसान है। इन इंग्रेडिएंट को कोई भी यूज़ कर सकता है क्योंकि ईजिली अवेलेबल है, हर किसी के किचन में होते ही हैं। जो पहला इंग्रेडिएंट है ये है बेसन। देखिए, बेसन एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जो आपकी स्किन के लिए कमाल का होता है और ऑलमोस्ट सभी लोगों की स्किन पे ये सूट भी करता है। इसके अंदर ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं जो आपकी स्किन को glowing बनाने का काम करती हैं। इसके अंदर बहुत सारा क्लींजिंग प्रॉपर्टी होता है जो आपकी स्किन के पोर्स की डीपली सफाई करता है, ब्लैक एंड व्हाइट हेड्स को खत्म करता है। अब जो अगला इंग्रेडिएंट है ये है हल्दी। आपको दो पिंच के बराबर यानी दो चुटकी के बराबर कोई भी हल्दी ले लेना है। वाइल्ड टर्मरिक, व्हाइट टर्मरिक, या फिर अम्बा हल्दी ले सकते हैं, या फिर नॉर्मल जो आप खाने में यूज़ कर सकते हैं उस हल्दी का भी इस्तेमाल आप कर लीजिएगा। दो पिंच के बराबर लेना है। हल्दी के अंदर anti bacterial, anti fungal, antiseptic property होती है। ये हमारे एक्ने पिंपल्स को बहुत जल्दी ड्राई आउट कर देता है, फर्दर ब्रेकआउट से भी हमारी स्किन को प्रोटेक्ट करता है, साथ ही साथ हमारी स्किन से दाग धब्बों को भी खत्म कर देता है। अब जो अगला इंग्रेडिएंट है ये है दूध। आपको कच्चा दूध लेना है, हो सके तो आप कच्चा दूध लीजिएगा, कच्चा दूध नहीं है तो कोई भी दूध ले सकते हैं, लेकिन प्रीफर आप कच्चा दूध को करिएगा। अच्छे से आपको मिक्स करके इसका पेस्ट बना लेना है। देखिए दूध के अंदर लैक्टिक एसिड होता है जो हमारी स्किन को बहुत ही अच्छे से क्लीन करता है, साथ ही साथ दूध हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करता है और हमारी स्किन को रिजुविनेट करने का काम करता है। तो आपको क्या करना है, अच्छे से इसका थोड़ा सा Thick पेस्ट बनाना है, बहुत लिक्विड ही होगा तो टपकता ही रहेगा। अब इसको मैं अपने पूरे फेस पे और नेक पे लगा लूंगी और इसे अच्छे से ड्राई कर लूंगी। जब ये ड्राई हो जाएगा तो सिर्फ नोज़ के पास सर्कुलर मोशन में मसाज करते हुए मैं इसे छुड़ाऊंगी, ताकि जितने भी ब्लैक हेड वाइट हेड नोज़ के पास हैं सारे निकल जाएं। और इस तरीके से ना बहुत ही अच्छे से नाक आपकी साफ हो जाती है, मतलब ब्लैक हेड वाइट हेड तो आपके नोज़ के पास दिखेगा नहीं। ये बहुत ही सिंपल सा फेस मास्क है, हर कोई इसे बना सकता है और होम रेमेडीज बेस्ट होती हैं। आप देख सकते हैं मेरी नोज़ पे आपको एक भी ब्लैक हेड वाइट हेड नहीं दिख रहा होगा। मैंने अपनी स्किन पे कोई मेकअप वेयर नहीं किया है, लेकिन आप मेरी स्किन पे ग्लो देख सकते हैं। अब मैं आप लोगों के साथ बहुत ही अच्छा सा कोलेजन सीरम शेयर करने वाली हूँ और इसको बनाने के लिए जो सबसे पहला इंग्रेडिएंट आपको चाहिए ये है नींबू के छिलके का पाउडर। आपको नींबू के छिलके का पाउडर लेना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि नींबू के छिलके में बहुत सारा विटामिन सी एंटीऑक्सीडेंट होता है जो हमारी स्किन में कोलेजन के प्रोडक्शन को इंक्रीज करता है। इसके अंदर क्लींजिंग प्रॉपर्टी भी पाई जाती है जो आपकी स्किन के पोर्स की डीपली सफाई करती हैं, फर्दर ब्रेकआउट्स को भी ख़त्म करती हैं, करेंटली जितने भी एक्ने पिंपल्स हैं उनको बहुत जल्दी ड्राई आउट कर देती हैं। साथ ही साथ दाग धब्बों को खत्म करने में नींबू का छिलका बहुत ही कमाल का होता है। अब जो अगला इंग्रेडिएंट है ये है हिबिस्कस फ्लावर का पाउडर, यानी गुड़हल के फूल का पाउडर। हिबिस्कस जितना अच्छा हमारे बालों के लिए होता है उतना ही अच्छा हमारे स्किन के लिए भी होता है, क्योंकि हिबिस्कस के अंदर बहुत सारा विटामिन सी एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है जो हमारी स्किन के लिए कमाल का होता है। म्यूसिलेज इसके अंदर भर भर के होता है जो हमारी स्किन को बहुत ही अच्छे से मॉइस्चराइज करता है, जितने भी डैमेज सेल्स होते हैं उनको रिपेयर करता है, जितने भी डैमेज टिश्यूज होते हैं उनको रिपेयर करता है। इसके अंदर हीलिंग प्रॉपर्टी भी पाई जाती है जो हमारी स्किन को रिजुविनेट करता है और हमारी स्किन को ग्लोइंग बनाता है। साथ ही साथ ये सारे ही इंग्रेडिएंट हमारी स्किन के अंदर वो कैपेसिटी लाते हैं जिससे कि हमारी स्किन मॉइस्चर को अच्छे तरीके से होल्ड कर पाती है और हमारी स्किन कभी भी ड्राई नहीं होती। आमतौर पे ठंडी के दिन में मैक्सिमम लोगों की स्किन ड्राई हो जाती है, हमारी स्किन की जो नमी होती है वो एटमॉस्फेयर खींच लेता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि हमारी स्किन एकदम ड्राई हो जाती है, रिंकल्स फाइन लाइंस आ जाते हैं। इसे यूज़ करिए, देखिए आपकी स्किन कितनी youthful और glowing होती है। अगला इंग्रेडिएंट भी एक फूल ही है और ये है गुलाब का फूल। यहाँ पे मैंने ड्राई रोज़ पेटल्स लिया है, आप रोज़ पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
रोज़ हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। विटामिन सी एंटीऑक्सीडेंट का ये खजाना होता है जो हमारी स्किन में कोलेजन के प्रोडक्शन को इंक्रीज करता है और हमारी स्किन youthful होती है। अगला इंग्रेडिएंट है एक बहुत ही विशेष तरीके का आयुर्वेदिक हर्ब और ये है अश्वगंधा। अश्वगंधा हमारी स्किन को youthful बनाने में बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, हमारी स्किन को टाइट बनाने का काम करता है, जिससे आपकी स्किन के जो पोर्स हैं वो भी उतने विजिबल नहीं होते और हमारी स्किन को glowing बनाने में तो ये कमाल का ही होता है। इसीलिए आपको एक चम्मच के बराबर अश्वगंधा का भी इस्तेमाल करना है। अगर आपके पास अश्वगंधा नहीं है तो इसकी जगह आप मुलेठी पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका मैं बना रही हूँ सीरम। तो सीरम बनाने के लिए आपको कुछ ऐसा चीज़ तो इसमें डालना ही होगा जो बहुत ही अच्छे से हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करे। अगर आप इसमें कोकोनट का इस्तेमाल करते हैं तो ये आपकी स्किन को बहुत ही अच्छे से मॉइस्चराइज करने का काम करेगा। अगर आप इसमें कोकोनट का इस्तेमाल नहीं कर सकते तो आलमंड का यूज़ कर लीजिएगा, लेकिन आपको आलमंड या फिर कोकोनट दोनों में से एक चीज़ तो इस्तेमाल करना ही होगा। आप चाहें तो दोनों चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप इन दोनों में से किसी भी चीज़ का इस्तेमाल नहीं करते तो ये सीरम सीरम जैसा नहीं होगा, आपकी स्किन ड्राई फील होगी। इसीलिए आपको दोनों में से एक चीज़ ऐड एटलीस्ट करना है, हो सके तो दोनों चीज़ों का इस्तेमाल कर लीजिए। इसमें मैंने डाला थोड़ा सा रोज़ वाटर और थोड़ा सा पानी। सिर्फ रोज़ वाटर में भी आप इसे बना सकते हैं, सिर्फ रोज़ वाटर में बनाएंगे तो ये लंबा चलेगा, लेकिन मैंने इसमें रोज़ वाटर और पानी दोनों डाला है। अब एक चीज़ और है जो आपको इस्तेमाल करना है और ये लास्ट इंग्रेडिएंट है। अभी वीडियो को स्किप मत करिएगा क्योंकि इसका सीरम बनाने का पूरा प्रोसेस देख लीजिए, उसके बाद इसका फेस मास्क बनाना भी मैं बताऊंगी। कुछ एक्स्ट्रा नहीं करना फेस मास्क बनाने के लिए, क्या करना है आगे मैं दिखाने वाली हूँ। अब देखिए इसमें मैंने थोड़ा सा ऑरेंज के छिलके का भी इस्तेमाल किया। ड्राई सारी चीज़ों को मैंने ड्राई फॉर्म में यूज़ किया है या फिर पाउडर फॉर्म में यूज़ किया है ताकि ये जल्दी ख़राब ना हो। ऑरेंज के छिलके में बहुत सारा विटामिन सी होता है, एंटीऑक्सीडेंट होता है, इसके अंदर एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो हमारी स्किन से प्रीमेच्योर रिंकल्स, फाइन लाइंस को ख़त्म करने का काम करता है। पिगमेंटेशन, हाइपर पिगमेंटेशन, दाग धब्बों को भी ख़त्म करने में ये कमाल का होता है। आप ड्राई ऑरेंज के छिलके की जगह OrangePeel Powder का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को हमें ग्राइंडर में डालना है, अच्छे से ग्राइंड करके इस तरीके से इसका पेस्ट बना लेना है। अब इसे मसलिन क्लॉथ की हेल्प से अच्छे से स्ट्रेन भी कर लेना है ताकि जितने भी रेजिड्यू हैं निकल जाएं, क्योंकि हम लोग इसे सीरम के फॉर्म में बना रहे हैं तो इसीलिए हमें सिर्फ एक्सट्रैक्ट चाहिए, जो कि अभी इसको छानने के बाद हमें मिल गया है। अब इसे मैं एक ड्रॉपर वाले बॉटल में भरूंगी, इसमें आपको और कुछ भी ऐड नहीं करना, तो इस ड्रॉपर वाले बॉटल में भरूंगी। सुबह शाम मैं इसी सीरम का इस्तेमाल करती हूँ, मार्केट वाला सीरम मैं यूज़ ही नहीं करती। और ये सीरम मार्केट वाले सीरम से हंड्रेड टाइम बेटर है, आपकी स्किन को बहुत सारे बेनिफिट्स देगा। इसे लगाना बहुत ही आसान है, आपको कुछ भी नहीं करना। जब भी आप फेस वॉश करते हैं तो आपको इसको अपने पूरे फेस पे लगा लेना है। अच्छा, इसे छानने के बाद जो रेजिड्यू बच गया है मसलिन क्लॉथ में, उसे फेंकना नहीं है। उसी की हेल्प से हम लोग बहुत ही अच्छा सा फेस मास्क बनाएंगे जो आपकी स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करेगा, glowing बनाएगा, हेल्दी बनाएगा और आपकी स्किन को youthful भी बनाएगा।
तो फेस वॉश करने के बाद मैं इसी से अपने फेस को मॉइस्चराइज भी करती हूँ और एज अ सीरम भी मैं इसे यूज़ करती हूँ। तो अच्छे से पूरे फेस पे मैं लगा लूँगी। जल्दी ही मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही अच्छा सा कुमकुमादी ऑयल भी शेयर करने वाली हूँ, जिसके अंदर बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। तो आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरी वीडियो को लाइक करिएगा प्लीज़। मैं बहुत मेहनत से वीडियो बनाती हूँ और जब आप लाइक करते हैं तो मेरी वीडियो की रीच बढ़ती है, उससे मुझे ग्रो होने में हेल्प मिलता है। तो बिना लाइक किए मत जाइएगा अगर वीडियो अच्छी लग जाए तो। अब देखिए ये जो रेजिड्यू है ना, इसे फेंकना नहीं है क्योंकि इसके अंदर भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जो हमारी स्किन के लिए कमाल के हैं। तो आपको क्या करना है, इस सारे रेजिड्यू को इकट्ठा करके रख लेना है और जितना एक बार में फेस मास्क बनाने के लिए चाहिए आपको उतना आप ले लीजिए, बहुत ज़्यादा तो नहीं चाहिए, सिर्फ एक चम्मच मोर देन सफिशिएंट होगा। एक चम्मच के बराबर मैंने ये रेजिड्यू ले लिया है। अब जो एक्सट्रैक्ट मैंने प्रिपेयर किया था, जो सीरम हमने बनाया था बेसिकली, तो वो बहुत ज़्यादा बन गया था, तो जो बचा हुआ है उसको मैंने रख लिया है और उसी की हेल्प से मैं पेस्ट बनाऊंगी। तो अभी आप देख सकते हैं मैंने बहुत ही अच्छा सा पेस्ट बना लिया है। इसको बहुत गीला मत करिएगा और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं होना चाहिए। कैसा पेस्ट होगा आपको तो पता ही होगा। फिर आप ऐसा इस तरीके से इसका पेस्ट बना लीजिए और इसे पूरे फेस पे और नेक पे लगाइए। ये देखिए आपकी स्किन को क्लीन तो करता ही है, साथ ही साथ आपकी स्किन को बहुत ही अच्छे से मॉइस्चराइज करता है। अब देखिए ये दोनों चीज़ें बच गई हैं तो मैं इसे फ्रिज के अंदर डाल दूंगी और डेली मैं यूज़ करती हूँ इसे। बहुत ही अच्छा ये फेस मास्क है, आपकी स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करता है, रिपेयर करता है, दाग धब्बों को ख़त्म करता है, आपकी स्किन को glowing और हेल्दी बनाता है। रेगुलर यूज़ करिए, सिर्फ 10 दिन में आपको सिग्निफिकेंट डिफरेंस दिखाई देगा अपनी स्किन में। बस आपको कंसिस्टेंट रहना है। जब भी आप नेचुरल रेमेडी का यूज़ करते हैं ना, आपको कंसिस्टेंटली यूज़ करना होता है। साथ ही साथ आपको मैं बताऊं, आंवला या फिर ऑरेंज डेली कंज्यूम करिए। डेली एक आंवला कंज्यूम करिए। आंवला आपको नहीं पसंद है, नहीं कंज्यूम कर पा रहे हैं तो कम से कम एक ऑरेंज डेली कंज्यूम करिए। वो भी नहीं कर सकते आप तो नींबू पानी पीजिए डेली। देखिए आपकी स्किन बहुत ही glowing और हेल्दी होगी, क्योंकि जब विटामिन सी सफिशिएंट हम लोग कंज्यूम करने लगते हैं तो उसका सीधा असर हमारी स्किन पे ही होता है। हमारी स्किन ब्राइट और glowing होती है। आप देख सकते हैं मैंने इसको लगा के फेस वॉश कर लिया और मेरी स्किन में आप देखिए कितना सारा ग्लो है। और ये जो मेरी स्किन है सिर्फ नेचुरल रेमेडी की बदौलत हासिल हुई है। मैं कोई भी फेशियल नहीं लेती हूँ, ना ही मैं कोई मार्केट का केमिकल वाला क्रीम लगाती हूँ।
मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे बहुत ही अच्छे अच्छे लड्डू शेयर किए हैं जो आपको हेयर ग्रोथ में बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं। देखिए सिर्फ एक्सटर्नल एप्लीकेशन इनफ नहीं होता है, जब तक कि हमारी डाइट हेल्दी ना हो कुछ नहीं हो सकता। इसीलिए मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगी कि आप इस वीडियो को अभी देखिए और इसमें से जो लड्डू आपको अच्छा लगता है, इसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट का यूज़ भी नहीं हुआ है, तो इसमें जो लड्डू आपको अच्छा लगता है, ईजी लगता है, आप उसे बनाइए और डेली खाइए, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आपके बाल भी हेल्दी होंगे, आपकी स्किन भी हेल्दी होगी। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।